अब तक तुमने ये डायलॉग बहुत बार सुन रखा होगा कि इंडियन एजुकेशन सिस्टम इज़ फलाना ढिमका। ठीक है, मान लिया, ये तो सबको पता है, लेकिन अब करना क्या है ये कोई नहीं बता रहा। तो आज के इस वीडियो में हम यही बात करेंगे कि इस एजुकेशन सिस्टम में रहते हुए अपने आप को कैसे अपग्रेड करना है। डायरेक्ट पॉइंट पे आते हैं। ये एजुकेशन सिस्टम पहले से ही था, लेकिन इसका इम्पैक्ट आज के डेट में ज़्यादा देखने को मिल रहा है। क्यों? डिजिटल चेंजेस की वजह से। आज के डेट में अगर कोई भी इंसान शिद्दत से चाहे तो कोई भी काम सीख के कुछ भी करने की ताकत रखता है। अगर ये वीडियो तुम देख रहे हो, यानी कि एटलीस्ट तुम्हारे पास फ़ोन और इंटरनेट एक्सेस है। अब करना क्या है ये देखते हैं। पहले तो एक लिस्ट बनाओ कि वो कौन सा काम है जो करना तुम्हें अच्छा लगता है, तुम उसमें बेहतर हो, या फिर ऐसा सोचो कि मैं इस काम को अगर करूंगा तो मैं इसमें बेस्ट हो सकता हूं। फिर रिसर्च शुरू करो कि उसमें पैसा है या नहीं, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि हर काम में पैसा हो ही। एंड बिलीव मी, हम मिडिल क्लास के लिए किसी भी काम को बिना पैसे के लिए लंबे समय तक करना पॉसिबल नहीं है। अब ये मत बोलना कि ठीक है फिर तुम ही बताओ कि क्या करना है। देखो, हर कोई यूनिक है, सबका कुछ स्ट्रॉन्ग पॉइंट होता है और कुछ वीक पॉइंट होता है, ये तुम्हें ही पता है। और इस पूरी दुनिया में तुम्हें कौन सा काम करना है ये बताने के लिए जो सबसे बेस्ट इंसान है वो सिर्फ तुम हो। ठीक है, बहुत भाषणबाजी हुआ, अब मुद्दे पे आते हैं। अब तुम्हारा इंटरेस्ट कहाँ है ये तुमने फाइंड आउट कर लिया, उससे पैसा बनाया जा सकता है ये फाइंड आउट कर लिया, यानी कि उसमें फ्यूचर है। अब उस काम को सीखना शुरू करो और सीखने के साथ साथ ही अपना एक ऑनलाइन प्रेजेंस बनाना शुरू कर दो। ये साथ साथ ही होना चाहिए, इसमें रुकना नहीं है कि पहले मैं इसमें महारथी हासिल कर लूँगा और फिर एंड में जा कर के अपना ऑनलाइन प्रेजेंस बनाना या फिर पोस्ट करना शुरू करूँगा। जो भी सीख रहे हो जर्नी के साथ साथ ही अपने जर्नी को ऑनलाइन कहीं पोस्ट करना शुरू करो। वो यूट्यूब हो सकता है, फेसबुक हो सकता है, इंस्टाग्राम, ट्विटर, लिंक्डइन, जहाँ भी पॉसिबल हो वहाँ पे अपने काम को पोस्ट करना शुरू कर दो। अब इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि उस पर लाइक्स और व्यूज आ रहे हैं या नहीं, इंपॉर्टेंट ये है कि तुम्हें कंटिन्यूअस पोस्ट करते रहना है, क्योंकि अभी तुम जर्नी में हो। और साथ ही साथ अपने स्किल को भी इम्प्रूव करते रहना है। कुछ समय के बाद ही तुम्हारा एक अच्छा खासा ऑनलाइन प्रेजेंस बन जाएगा जो तुम किसी को दिखा सकते हो। और आज के डेट में जो दिखता है वही बिकता है। तो अगर तुम्हारा काम अच्छा है तो सामने वाला इजीली ट्रस्ट कर सकता है। अब ये वीडियो यहाँ तक देख रहे हो यानी कि लाइफ में तुम्हें कुछ बड़ा करना है। अब पिछले एक साल में मैंने भी बहुत सारी चीज़ें ट्राई की, उसमें से कुछ सक्सेसफुल हुआ लेकिन बहुत सारा काम फेल हुआ। मेरा इंटरेस्ट पर्टिकुलरली वो बताने में है जहां मैं फेल हुआ, उसको स्टार्ट करने के पीछे मेरा माइंडसेट क्या था, कब लगा कि वो चीज़ फेल हो गई, और फिर उसको बंद करने के पीछे मैं क्या सोच रहा था, ताकि फिर वही गलती दोबारा तुम ना करो। तो इस पे पूरी एक वीडियो बनाई जा सकती है। अगर तुम चाहते हो कि मैं उस पर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊं तो नीचे कमेंट्स में सिर्फ यस लिख दो। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आशा करता हूं कि इस वीडियो से कुछ वैल्यू मिला होगा। अगर हाँ तो वीडियो ज़रूर लाइक करें ताकि ये मैसेज ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच पाए।